Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि बढ़िया होंगे। देखिए, आज मैंने बनाया है Sooji ka halwa. हर किसी के घर में Sooji ka halwa बनता है, लेकिन कुछ हलवे ऐसे होते हैं ना, जब हम खाते हैं ऐसा बोलते हैं कि भाई ऐसा बनाना जैसा उसके घर में खाया था, है ना। तो वही रेसिपी मैं आज लेकर आई हूँ, परफेक्ट दानेदार रसीला Sooji ka halwa, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आप अष्टमी पे बनाना बहुत पसंद आपको आएगा। तो जी मैंने यहाँ पर डाला है तकरीबन थ्री फोर्थ कटोरी घी, और घी को अच्छे से मेल्ट कर लिया है, और आधा कप मैंने डाली है इसमें सूजी। तो ज़्यादा बारीक सूजी नहीं लेनी है, ना ही ज़्यादा मोटी, मध्यम साइज वाली सूजी लेना। ये आपको इम्पोर्टेंटली ध्यान रखना है कि आपकी सूजी फाइन नहीं होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा मोटी, बीच वाली सूजी लें। एकदम स्लो फ्लेम पे घी को गर्म करें और लगातार चलाते हुए इस सूजी को आपको भूनना है। मीनवाइल हम ले लेंगे चीनी। चीनी कितना लेना है, देखो मैंने आधा कप लिया था यहाँ पर सूजी, और आधा कप ही मैंने लिया है यहाँ पर चीनी। ठीक है जी, नाप के दिखा रही हूँ मैं आपको। अब हम इसको डालेंगे एक पतीले में, और जितनी हमारी चीनी है उसका तीन गुना यानी कि डेढ़ कप हम इसमें डालेंगे पानी। और बीच बीच में मैं अपनी सूजी भी चलाती जा रही हूँ। आप देख सकते हैं कितने अच्छा कलर इस पर आ रहा है, झाग झाग से लग रहे हैं। तो ये साइन होता है कि ये परफेक्ट भुनने वाली है। ठीक है जी, तो अब यहाँ पर मैंने इसमें डेढ़ कप पानी डाला और इसको हाई फ्लेम पर हम उबलने के लिए रख देंगे। तो परफेक्ट मेजरमेंट है चाशनी का। इस चाशनी के चाशनी नहीं बनाते जब भी Sooji ka halwa बनाते हैं, बस चीनी को गर्म पानी में घोलते हैं, यानी कि उबाल लगाते हैं। तब तक जैसे चीनी घुलेगी बस तब तक उबालना है, कोई तार वार की चाशनी नहीं बनानी होती। ठीक है, तो बस यहाँ पर मैंने चीनी रख दी है पकने के लिए, और ये जो सूजी है इसको भूनते हुए मुझे तकरीबन चार से पाँच मिनट हो गए एकदम स्लो फ्लेम पर। हल्का हल्का कलर इसका चेंज होना शुरू हो गया है। जब आपको पाँच मिनट हो जाए इसे भूनते हुए, तब आप इसमें एक टेबल स्पून डालना बेसन। अब ये जो बेसन है क्या, क्या करेगा, बेसन इसका कलर बहुत अच्छा करेगा और टेस्ट तो बिल्कुल ऐसा लगेगा आपको जैसे कि आप ना मूंग की दाल का हलवा खा रहे हैं। बेसन डालने से वो वाला टेक्सचर आता है हलवे का, एकदम मूंग की दाल के हलवे जैसा। आपको पता ही होगा कि जब मूंग की दाल का हलवा बनाते हैं तब भी उसमें एक चम्मच बेसन डाला जाता है, क्योंकि टेक्सचर ये बिल्कुल इन्हेंस करता है, बिल्कुल वैसा बनाता है जैसे हलवाई बनाते हैं। तो जब भी हम भंडारे में जो हलवा खाते हैं ना सूजी का, उसका सीक्रेट है ये एक चम्मच बेसन। और बेसन डालकर लगातार चलाइएगा। और बेसन ना थोड़ा सा मोटा लेना, थोड़ा सा मोटा, फाइन बेसन नहीं लेना है, थोड़ा सा मोटा बेसन अगर होगा ना तो आपका हलवा बहुत अच्छा बनेगा। चाशनी भी हमारी, चाशनी निकलता है मुँह से, तो पानी भी हमारा चीनी वाला उबल गया है। और ये देखिए सूजी का रंग देखते देखते लाल होना शुरू हो गया है। तो मुझे लाल लाल Sooji ka halwa अच्छा लगता है, लेकिन आपकी मर्जी है, आपको जिस प्रकार से सूजी भूननी है उस प्रकार से इसको भून सकते हैं। भुनाई का प्रोसेस स्लो फ्लेम पर ही करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। जब ये सूजी अच्छे से भून जाए तब आप इसमें डालें नट्स, ड्राई फ्रूट्स। और ये ड्राई फ्रूट्स चॉपर अगर आपको चाहिए बताना, हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, एकदम ओरिजिनल वाला हमारे पास है। ठीक है जी।
तो यहाँ पर ये जो सूजी है अच्छे से भुन चुकी थी, ड्राई फ्रूट्स भी भुन चुके हैं। अब ये चीनी वाला मीठा पानी गर्मा गर्म मैंने इसमें डाला। पानी डालते ढक्कन लगा के रख दिया, कुछ किशमिश मैंने डाली और अब इसको थोड़ा सा चला देंगे, चलाकर ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाकर Sooji ka halwa पकाना है, ओपन नहीं पकाना है, नहीं तो सूजी का कण फूलेगा नहीं, सूजी का दाना फूलेगा नहीं और आपका हलवा बिल्कुल भी दानेदार नहीं बनेगा। तो तीन से चार मिनट एकदम स्लो फ्लेम पे छोड़ दीजिएगा और आप देखेंगे तीन से चार मिनट क्या देख लो कितने अच्छे से सूजी इसकी फूल रही है, देखा आपने। और घी की मात्रा कम नहीं रखनी है, नहीं तो हलवा रसीला नहीं बनेगा, हार्ड बनेगा, फिर वो हलवा मज़ेदार नहीं लगता है। हमें लगाना है माता रानी को भोग, इसलिए हम अष्टमी पे बिल्कुल इस प्रोसेस से हलवा बना रहे हैं जो बहुत शानदार बनता है, बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो अभी एक बार अच्छे से मिक्स करके ढक्कन लगाकर दो एक मिनट इसे और पका लीजिए और दो मिनट के बाद इसमें डालेंगे इलायची का पाउडर, सबसे अंत में डालिएगा। और बस अब इसको ढक्कन लगाकर एक मिनट के लिए छोड़ देंगे और एक मिनट के बाद आप इसे चलाना। इतना शानदार, इतना टेस्टी है, देखो सूजी कितने अच्छे से फूली। ये हलवा ना जब आप खाएँगे हर कोई आपकी तारीफ करेगा, इतना स्वाद बनता है, एकदम रसीला, इतनी खिल गई है ना सूजी, पूछिए मत। बहुत ही शानदार सरल रेसिपी है। पूरी काले चने और इस हलवे का कॉम्बिनेशन माइंड ब्लोइंग होता है। माता रानी को भोग इससे लगेगा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। मैं अब आपको निकाल के दिखाऊँगी, निकाल के दिखाने से आपको अंदाजा लगेगा कि हमारा हलवा कितना शानदार बना है। देखो है ना वही जैसा कि आप प्रसाद खाते हैं बाहर भंडारे में, ये देखो टेक्सचर देखो, है ना वही एकदम रसीला हलवा बनके तैयार है। सूजी कितनी अच्छी फूली है, आपको देखने से अंदाजा लग रहा होगा। तो बनाइए, खाइए और माता रानी को भोग लगाइए इस हलवे से और फिर कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं इस तरह की बढ़िया बढ़िया फुल प्रूफ रेसिपीज के लिए। Thank you for watching. Means a lot. Bye bye.